अगर आप Franchisee business करते हैं तो वही काम आपका एक से दो महीने, जितना भी आप बजट बना लेना उससे ज़्यादा पैसा है और मिलने वाला जो प्रॉफिट है वो पूरा होता है ना, तो एक जीवन कम पड़ जाएगा दुनिया में।
यहाँ पर
हाय फ्रेंड्स, क्या आप भी एक नए business का शुभारंभ करना चाहते हैं और आपके मन में वही प्रश्न है जो हर उस व्यक्ति के मन में होता है जब वो business शुरू करता है, क्या कि अपना business शुरू करूं या किसी कंपनी की franchisee लेकर उसकी सफलता का हिस्सेदार बनके अपनी लाइफ को business में आगे बढ़ाऊं। ये बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। हर व्यक्ति को अपने आप से ये प्रश्न ज़रूर करना चाहिए जब भी वो किसी business का शुभारंभ करे। तो आइए इस बात को समझने के लिए ना कुछ कंपैरिजन्स को हम चेक करते हैं जिससे हमें निर्णय ले पाएँ कि हमें अपना business करना चाहिए या franchisee करनी चाहिए। सबसे पहली बात, नॉलेज अबाउट प्रोडक्ट। सबसे पहले मेरी बात को ध्यान रखिएगा, अगर आप अपना business शुरू करना चाहते हैं और आप चाहते हैं मैं अपना ही खुद का business शुरू करूं या franchisee लूं, तो आपको ये देखना होगा कि आपके पास प्रोडक्ट की नॉलेज है या नहीं। अगर आप अपना business करते हैं तो आपको प्रोडक्ट की नॉलेज चाहिए और अगर आप franchisee करते हैं तो प्रोडक्ट की नॉलेज नहीं चाहिए। क्यों नहीं चाहिए? क्योंकि प्रोडक्ट से रिलेटेड मैन्युफैक्चरिंग सेटअप सब कुछ कंपनी के पास पूरा सब पूरा का पूरा सेटअप बना बनाया, उनको पूरी नॉलेज है, उन्होंने पूरा एक्सपीरियंस किया हुआ है और एक सक्सेसफुल business मॉडल वो रन कर रहे हैं। दूसरा, सेल्स को लेकर आपको ये देखना है कि मैं अपने business में कैसे सेल करूंगा, और franchisee वाले business में सेल्स के लिए दोनों ही रिस्पॉन्सिबल होते हैं, मतलब franchisee भी और फ्रेंचाइजर भी। जिस व्यक्ति ने franchisee ली है वो भी सपोर्ट करता है और कंपनी भी अपनी तरफ से सेल्स एंड मार्केटिंग करती है, सेल्स वॉल्यूम बढ़ाने के लिए अलग अलग तरीके से विज्ञापन करती है ताकि ज़्यादा से ज़्यादा सेल्स वॉल्यूम उनके पास आए। दूसरा, मार्केटिंग। कहते हैं ना कि किसी भी business की जो बैकबोन है ना वो मार्केटिंग होती है। अगर आपके business की मार्केटिंग बहुत स्ट्रांग है तो आप आसानी से मार्केट को कैप्चर कर सकते हैं। own business में आपको खुद अपने business की पूरी मार्केटिंग करनी पड़ती है। आपकी छोटी सी यूनिट या बड़ी यूनिट, जैसी भी आपकी यूनिट है, आप जोनल लेवल पर करें, आप स्टेट लेवल पर करें, आप नेशनल लेवल पर करें, आप इंटरनेशनल लेवल पर करें, सारी की सारी मार्केटिंग का बर्डन आपके ऊपर होता है। जबकि franchise business में मार्केटिंग का जो ओवरहेड है ना वो दो लोगों के पास कन्वर्ट हो जाता है कि लोकल मार्केटिंग जो करता है वो franchisee करता है और नेशनल और इंटरनेशनल मार्केटिंग जो करता है वो कंपनी करती है, मतलब फ्रेंचाइजर करता है। तो ऐसे में मार्केटिंग का जो बजट है ना वो कहीं ना कहीं आपके पास प्रोपोर्शनेट रह जाता है और मिलने वाला जो प्रॉफिट है वो पूरा होता है। जैसे मान लीजिए कल्ट फिटनेस का जिम है, तो कल्ट फिटनेस पूरे इंडिया में एडवर्टीजमेंट कर रहा है, तो जो दिल्ली में लोग उसकी franchisee लिए बैठे हैं वहाँ पर उसके पास पास के जो एरिया हैं वहाँ पर भी मार्केटिंग हो रही है, तो उसका बेनिफिट केवल उस यूनिट को मिलने वाला है। तो यहाँ पर बहुत बड़ा रोल होता है मार्केटिंग का। मैनेजमेंट, अगर आप अपना business करते हैं ना, पूरे business को मैनेज करना आपकी अपनी खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी है। चाहे आपकी फैमिली मैनेज करे उसको, या आपके फ्रेंड सर्कल में जो आपके साथ पार्टनर आए हैं वो मैनेज करें, या आप एम्प्लॉयज़ रख के उसको मैनेज कराएं। लेकिन अगर आप franchisee business करते हैं तो franchisee business में बहुत सारा मैनेजमेंट आपको कंपनी देती है, फ्रेंचाइजर जो है वो देते हैं। क्यों? क्योंकि उनको पता है जब मैनेजमेंट बेस्ट होगा, उसकी ट्रेनिंग बेस्ट होगी, उसकी स्ट्रेटेजी बेस्ट होगी, उसका सिस्टम बढ़िया होगा, तभी वो franchisee सक्सेसफुल रन करेगा। और जब सक्सेसफुल franchisee रन होगा तो कंपनी को भी प्रॉफिट होगा और franchisee को भी प्रॉफिट होगा। इसीलिए मार्केटिंग एंड मैनेजमेंट ये दो ऐसी चीज़ हैं जो फ्रेंचाइजर मतलब franchisee देने वाली कंपनी अपनी franchisee को देती है, जिसकी वजह से वो आसानी से मार्केट में सर्वाइव कर पाता है। Training sorry trading and manufacturing, अगर आप ट्रेडिंग business करें या मैन्युफैक्चरिंग business करें, दोनों ही केस में अगर आपका ये सेटअप अपना है तो आपको सारा का सारा फोकस ट्रेडिंग पर और मैन्युफैक्चरिंग पर करना होगा। तो आपको सेल्स से लेकर मार्केटिंग से लेकर मैनेजमेंट से लेकर फाइनेंस से लेकर सारी जिम्मेदारी खुद संभालनी होगी। लेकिन अगर आप franchisee रन करते हैं तो बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कंपनी की होती हैं, आपको तो केवल फोकस करना है आपकी यूनिट को अच्छे तरीके से चलाने पर, सेल्स वॉल्यूम बढ़ाने पर और अपने business में अच्छा प्रॉफिट कमाने पर। फाइन, तो ये तो कुछ कंपैरिजन है। और कुछ कंपैरिजन देख लेते हैं, रिक्वायरमेंट्स क्या क्या होती हैं। अगर आप अपना business सेटअप करते हैं ना, तो जैसे इनिशियल सेटअप में रिक्वायरमेंट होती है वैसी ही रिक्वायरमेंट आपको अपने business में होती है। जो भी इनिशियल अमाउंट लग रहा है, फॉर एग्जांपल मान लीजिए आप रेडीमेड गारमेंट का एक शोरूम बनाना चाहते हैं तो 25 से 30 लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट है। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, जब आप खुद बनाते हैं ना तो आपको कोई अनुभव नहीं होता। कहते हैं ना कि घर, गाड़ी, शादी ब्याह, मकान बनाना, ये ऐसे खर्चे होते हैं जहाँ पर जितना भी आप बजट बना लेना उससे ज़्यादा पैसा खर्च हो जाता है, क्योंकि आपके पास इनिशियल इन्वेस्टमेंट के पास लिमिटेशन तो है पर आपको कोई अनुभव नहीं है, जिसकी वजह से आपका जो पैसा जो आपने बजट बनाया उससे ज़्यादा पैसा लग जाता है, आपको और लोन लेना पड़ता है, जिसके बर्डन तले आप दब जाते हैं। लेकिन franchisee business में जो इनिशियल इन्वेस्टमेंट होती है वो पूरी फिक्स होती है। फॉर एग्जाम्पल आप एक स्टोर बनाना चाहते हैं और जो भी उसका एरिया रिक्वायर्ड वो है और उसमें इन्वेस्टमेंट आते हैं मान लो 25 से 30 लाख रुपए, तो कंपनी 25 से 30 लाख के बजट में ही आपका पूरा स्टोर डिजाइन करेगी, है ना। वर्किंग कैपिटल, आपका अपना business हो तो भी आपको वर्किंग कैपिटल रिक्वायर्ड है, आपका franchisee business हो तब भी वर्किंग कैपिटल रिक्वायर्ड है। चाहे आप अपना खुद का business कर लें या franchisee कर लें, दोनों ही कंडीशन में आपको वर्किंग कैपिटल रिक्वायर्ड होती है। गेस्टेशन पीरियड, गेस्टेशन पीरियड का मतलब होता है जब आप नए एक business का सेटअप करते हैं ना, कोई भी चाहे franchisee हो या अपना business हो, ऐसा नहीं है कि आपने आज शुरू किया और कल से ही आप इतना सेल वॉल्यूम कर लेंगे कि सारे खर्चे पूरे हो जाएंगे। गेस्टेशन पीरियड लगता है, कुछ समय लगता है उसको स्टार्ट करने में, उसको सेट करने में, उसको प्रोसेस को कंप्लीट करने में और मार्केट में अपनी सेल की पकड़ बनाने में और साथ साथ अच्छा प्रॉफिट वॉल्यूम जनरेट करने में। मान लीजिए आप खुद का business करते हैं और आपका गेस्टेशन पीरियड 4 से 6 महीने का है उस business को सेट करने का। अगर आप franchisee business करते हैं तो वही काम आपका 1 से 2 महीने में होता है। क्यों? क्योंकि कंपनी का पूरा का पूरा एक्सपीरियंस, पूरा का पूरा स्टाफ, पूरा का पूरा मैनेजमेंट, पूरी की पूरी सपोर्ट, हर चीज़ आपके पास फर्स्ट डे से होती है।
और सारी चीज़ प्री प्लान्ड होती है, जिसकी वजह से आपका गेस्टेशन पीरियड घट जाता है। और जब गेस्टेशन पीरियड घटता है ना तो आपकी कॉस्ट भी घट जाती है। Next, capability to bear risk of investment. अगर आप अपने खुद का business कर रहे हैं तो 100% रिस्क आप ही का है। लेकिन अगर आप एक franchisee business कर रहे हैं ना तो उसमें रिस्क तो उसमें भी है, लेकिन यहाँ पर रिस्क की पॉसिबिलिटी कम है। क्यों? क्योंकि ये एक सक्सेसफुल रनिंग business मॉडल है जो अलग अलग स्टेट में, अलग अलग कंडीशन में, अलग अलग डेंसिटी ऑफ पॉपुलेशन, अलग अलग लेवल ऑफ इन्वेस्टमेंट और अलग अलग लेवल ऑफ अर्निंग का जो एरिया होता है वहाँ पर वो चल रहे हैं, जिसकी वजह से आपका जो रिस्क ऑफ इन्वेस्टमेंट है वो कम हो जाता है, क्योंकि कंपनी की सक्सेस आपके साथ जुड़ी हुई है। और जब कंपनी की सक्सेस आपके साथ जुड़ी होती है तो उसका बेनिफिट आपको अपने जोन में भी होता है, है ना। ठीक है। सफरिंग ऑफ लॉस, आपको लॉस की पॉसिबिलिटी, चाहे आप आपका खुद का business करें या franchisee करें, दोनों ही केस में लॉस की सफरिंग आपकी अपनी होती है। पर own business में कहते हैं ना कि गुरु चाणक्य ने कहा था, सारा अनुभव जीवन में सीखने पर लगा दोगे तो एक जीवन कम पड़ जाएगा। सफरिंग ऑफ लॉस की प्रॉब्लम क्या है कि आपको लॉस ज़्यादा सफ़र करना पड़ता है क्योंकि आपके पास किसी भी तरह का एक्सपीरियंस नहीं है, हर चीज़ आप कर करके सीख रहे हैं। लेकिन franchisee business में suffering of loss most commonly कम होता है क्योंकि जो बहुत सारे बड़े खर्चे हैं वो प्रोपोर्शनेट रूप में बढ़ जाते हैं। जैसे मान लीजिए मार्केटिंग का खर्चा है तो कंपनी सेंट्रल मार्केटिंग कर रही है, जैसे 10 लाख रुपए का एक एडवर्टीजमेंट है लेकिन वहाँ पर 100 लोग हैं तो हज़ार दस हज़ार रुपये एक व्यक्ति के पास कॉस्ट आ रही है। इसका मतलब प्रोपोर्शनेट सफरिंग लॉस जो होता है वो कम हो जाता है। और मार्केट कंपटीशन, अगर आप अकेले हैं ना तो आप मार्केट मार्केट के कंपटीशन को बीट नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि मार्केट के कंपटीशन को बीट करने के लिए आपके पास इतना बजट नहीं है कि आप मार्केटिंग पर खर्च कर सकें। लेकिन अगर आप franchisee business में किसी कंपनी के franchisee हैं तो आप मार्केट के कंपटीशन को बीट कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि सेंट्रल एडवर्टीजमेंट कंपनी की हो रही है। इसके अलावा कंपनी ने अपने प्रोडक्ट और सर्विसेज को लेकर पहले ही मार्केट में एक बहुत बड़ा शेयर जनरेट किया हुआ है और लोगों को उस ब्रांड के प्रति ब्रांड लॉयल्टी है, जिसकी वजह से आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलता है और आपके जोन का छोटा कॉम्पिटिटर आपके ब्रांड के साथ कंपेयर नहीं कर पाता, चाहे वो प्रमोशन से लेकर हो, चाहे वे ऑफ सेलिंग से लेकर हो, चाहे क्वालिटी से लेकर हो, चाहे वो किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू पर हो, आपसे वो कम्पीट इसलिए नहीं कर पाता क्योंकि उसकी टेरिटरी, उसका एरिया, उसका बजट, उसकी लिमिटेशन होती है और आपके पास मार्केट के साथ साथ आपके पास कंपनी की सपोर्ट होती है। अब यहाँ दो इंपॉर्टेंट बात मैं आपके पास शेयर करने वाला हूँ और वो जो स्टेटमेंट है ना वो मेरी अपनी नहीं है, वो दुनिया के महान प्रेरक लोगों ने लिखी है। गुरु चाणक्य ने कहा था कि यदि सारा जीवन अनुभव करके सीखने पर लगाओगे ना तो एक जीवन कम पड़ जाएगा। दुनिया में बहुत सारे अच्छे समझदार लोग क्या करते हैं, उनके पास पैसा भी है, business की नॉलेज भी है, उसके बावजूद भी वो कंपनी की franchisee लेते हैं। क्यों लेते हैं? क्योंकि कंपनी का business मॉडल बना बनाया है, कंपनी का रेशियो ऑफ प्रॉफिट सेट है, कंपनी की मार्केटिंग हो रखी है, इतने लंबे वर्षों से ब्रांड एस्टेब्लिश है, कंज्यूमर के मन में उसकी पूरी पिक्चर इमेज क्लियर है, है ना। जैसे मैं आपसे कहूँ कि एक जेपी बर्गर ले लो या मैकडी का बर्गर ले लो, तो आप क्या कहेंगे? आप मैकडी का बर्गर लेंगे, क्योंकि वो ट्रस्ट बना हुआ है। इसी वजह से बहुत सारे समझदार लोग गुरु चाणक्य के स्टेटमेंट को फॉलो करते हैं। वो सारा जीवन नया अनुभव करने पर नहीं लगाते, जिन्होंने अनुभव किया हुआ उनके साथ हाथ मिलाते हैं और काम शुरू कर देते हैं। दूसरा, मुकेश अंबानी जी ने एक बहुत सुंदर बात कही कि दुनिया के सफलतम लोग नेटवर्क बनाते हैं और बाकी सारे लोग आजीवन काम की तलाश में भटकते हैं। कहने का मतलब नेटवर्क का हिस्सा बन जाते हैं या खुद का नेटवर्क बनाते हैं। तो या तो एज अ फ्रेंचाइजर आप अपनी कंपनी की फ्रेंचाइजी देके अपना नेटवर्क डेवलप करें, या ऑलरेडी जिनके डेवलप्ड नेटवर्क हैं उसी के हिस्सेदार बन के, उसी के फ्रेंचाइजी बन के आप भी उसकी सफलता के हिस्सेदार बन जाएं। तो दोनों ही स्टेटमेंट बहुत बहुमूल्य स्टेटमेंट है। आज मैं बात करूंगा एक ऐसे बिजनेस के बारे में जिसमें आप बने बनाए नेटवर्क के हिस्सेदार बन के आसानी से अपने राज्य में, अपने शहर में एक बेहतरीन बिजनेस कर सकते हैं, और वो बिजनेस है मेटास लाइफस्टाइल। हमारी कंपनी है Metas overseas limited. Metas overseas limited का ब्रांड है मेटास लाइफस्टाइल, जिसमें हम लोग स्टेनलेस स्टील से बने modular kitchens, bathroom vanities, wardrobes, steel interior, ये सारे बिजनेसेस हम करते हैं। ये सारे प्रोडक्ट्स हमारे हैं। और हमारा जो टिकट प्राइस है ना, वो तीन चार लाख रुपए से शुरू होकर चालीस पचास लाख रुपए तक का हमारा प्रोडक्ट है। इसका मतलब प्रोडक्ट का टिकट प्राइस बहुत बड़ा है। फाइन, डेड इन्वेस्टमेंट क्यों नहीं है? क्योंकि हमारे वाले केस में किसी भी तरीके से आपको बैक एंड में कोई स्टॉक नहीं रखना पड़ता, क्योंकि मेक टू ऑर्डर वाला कॉन्सेप्ट है। तो हमारे इस बिजनेस में रेशियो ऑफ प्रॉफिटेबिलिटी वो भी बहुत आई है। कंपटीशन की बात करें तो बहुत लो कंपटीशन है, क्योंकि बड़ी इन्वेस्टमेंट का बिजनेस है और एक टेरिटरी में लिमिटेड एरिया में नंबर ऑफ फ्रेंचाइजी होते हैं, जिसकी वजह से कंपटीशन भी कम होता है, है ना। और फ्यूचर growth पॉसिबिलिटी, क्योंकि स्टील भविष्य का प्रोडक्ट है और एक नया प्रोडक्ट है हमारी कंट्री में। और आप देखेंगे कि बहुत सारी चीज़ें धीरे धीरे स्टील में कन्वर्ट होती जा रही है। गेट, ग्रिल, रेलिंग, आपका फर्नीचर, इसके अलावा आप गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में भी देखेंगे तो सारी चीज़ें कन्वर्ट होती जा रही हैं स्टील में। अब जो मेट्रो प्रोजेक्ट्स बन रहे हैं उसमें मैक्सिमम काम स्टील का हो रहा है, लोहे का नहीं हो रहा। क्यों? क्योंकि अपकमिंग प्रोडक्ट है, है ना। तो सबसे पहली बात, अगर आप Metas lifestyle stainless steel modular kitchens की फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं तो मिनिमम एरिया हमें चाहिए बारह सौ से पंद्रह सौ स्क्वायर फीट, जबकि हमारे शोरूम तीन हज़ार से लेकर पाँच हज़ार स्क्वायर फीट तक भी बने हुए हैं। ये डिपेंड करता है आप किस स्टेट में कर रहे हैं, किस साइज़ ऑफ शोरूम के साथ कर रहे हैं। हमारे डीलरशिप शोरूम भी हैं, वो तीन सौ से पाँच सौ स्क्वायर फीट में है। तो अवेलेबिलिटी ऑफ स्पेस और इन्वेस्टमेंट के अकॉर्डिंग हम बताते हैं कि कितना एरिया रिक्वायर्ड होगा। अब उसी एरिया के अकॉर्डिंग रिक्वायरमेंट है इन्वेस्टमेंट की। अगर हम फ्रेंचाइजी की बात करें तो मिनिमम रिक्वायरमेंट है पैंतीस लाख से लेकर चालीस लाख रुपए के आसपास। अगर बड़े शोरूम की बात करें तो चालीस से सत्तर लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट है, और अगर छोटे शोरूम की बात करें तो दस से पंद्रह लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट है। तो ये डिपेंड करता है कि आप किस जगह पर और किस इन्वेस्टमेंट के साथ बिजनेस शुरू करना चाह रहे हैं। इन्वेस्टमेंट के बाद रेशियो ऑफ प्रॉफिट पैंतालीस परसेंट से चालीस से लेकर पचास परसेंट का मार्जिन है। चालीस परसेंट, पैंतालीस परसेंट, पचास परसेंट, जो कि हाई रेशियो ऑफ प्रॉफिट को डिनोट करता है, क्योंकि हमारा प्राइस टिकट भी बहुत बड़ा है। इसके अलावा सपोर्ट एंड सिस्टम, सारा का सारा support and system, designing support, marketing support, sales support, installation support, lead generation support, call centre support, after sale service support, complete training, काम कैसे करना है, प्रोडक्ट कैसे जाना है, प्रोडक्ट कैसे बिकता है, प्रोडक्ट कैसे एक्सपोर्ट होता है, मतलब मॉड्यूलर किचन से संबंधित सारी की सारी ट्रेनिंग प्रोवाइड करना कंपनी का काम है। ठीक उस तरह से जिस तरह से कंपनी अपने सक्सेसफुल बिजनेस मॉडल को अलग अलग स्टेट में रन कर रही है, वैसे ही आप भी मेटास लाइफस्टाइल के फ्रेंचाइजी बनकर अपनी सिटी में, अपने जोन में एक बेहतरीन बिजनेस अपॉर्चुनिटी के साथ जुड़कर एक हाई प्रोफाइल बिजनेस कर सकते हैं और हाई एंड क्लाइंट्स के साथ ये बिजनेस कर सकते हैं। इस तरह के शोरूम हमारे पूरे इंडिया में बने हुए हैं। Company name Metas overseas limited. You can start as dealer, franchisee, associate partner, FLB, BRP। ये कंपनी के कॉन्टैक्ट नंबर हैं। इन कॉन्टैक्ट नंबर पर कॉल करके आप बात कर सकते हैं। अगर आप अपने राज्य में फ्रेंचाइजी शोरूम खोलने के लिए इंटरेस्टेड हैं तो आप हमारी टीम से कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ध्यान रखिए, दुनिया में समझदार लोग नए बिजनेस को करने के लिए बड़ी सफल कंपनी के साथ जुड़कर अपने नेटवर्क को तेजी से स्प्रेड ओवर करते हैं, ना कि नया अनुभव करके, नया लॉस करके, नए तरीके से काम समझ के और लंबा समय लगाकर बिजनेस को एस्टेब्लिश करते हैं। यह आपके ऊपर निर्भर करता है आप कैसे काम करना चाहते हैं और कितनी सफलता हासिल करना चाहते हैं। यदि आपके मन में बिजनेस से रिलेटेड कोई भी प्रश्न हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। बिजनेस से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिस ना हो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबाना ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए। स्वस्थ रहें, मस्त रहें। मैं डॉक्टर अमित माहेश्वरी आपके सुनहरे भविष्य की कामना करता हूं। जय हिंद, जय भारत।